अपने ही ही अंदर संसार पैदा करता है। और ये कोई जरूरी नहीं है कि उसी शरीर से भोगे। कभी देखता है हम कुत्ता बन गए हैं, सपने में सर्प बन गए हैं। तादृशेन कभी वही मनुष्य शरीर या इतरेण दूसरे शरीर से भोग भोगता है। मनुष्य को स्वप्न दोष होता है, स्वप्न में स्त्री देखता है और स्त्री से संभोग करता है और स्वप्न दोष हो जाता है। बोले वहां तो स्त्री नहीं थी, मत हो, लेकिन भूंगते भोग भोग रहा है। या दूसरा उदाहरण दे रहे हैं, कुछ लोग सोते में चिल्लाते हैं डर के मारे, बचाओ बचाओ बचाओ, और उनको उठाया गया, अरे तुमने अच्छा किया बचा दिया, हमको लोग मार रहे थे चार पांच डाकू आकर के। तो अपने आप मन ने डाकू बना लिया चार पांच, और अपने आप पिस्तौल बना लिया, और अपने आप वो छाती पर तान रहे हैं, दिखाई पड़ रहा है। ये सब मन ने अपने अंदर संसार बनाया और भोग भोग रहा है, डर रहा है, या वासनाओं के कारण मैथुन आदि कर रहा है। वो सब मन ही करता है, काम क्रोध मोह लोभ वासनाओं के कारण। तो इसलिए चार बटा उनतीस, चार सही उनतीस बटा इकसठ में कहा, हर आदमी सोच सकता है कि सपने में कौन सा शरीर था जो लड्डू खा रहा था। हमने एक दिन सपना देखा, श्री जी के मंदिर गए हैं, वहां पंगत हो रही है, खीर खा रहे हैं, और जबकि यहाँ शरीर सो रहा है, तो खीर कैसे खा रहे हैं? बोले खीर खाने वाला जो मन था उसने अपने अंदर खीर भी बना लिया और चम्मच भी बना लिया, सकोरा और खीर परसी जा रही है और धड़ाधड़ खा रहे हैं। जागने पर पता पड़ा न खीर थी, न चम्मच था, न सकोरा था, सब सपने की माया थी। इसलिए संकल्प ही सबसे बड़ा यज्ञ है, तप है। षोडश कल पुरुष में यही बात कही गई कि ज्ञानेंद्रियां एक मन को बनाया, मन माने मन में रहने वाला संकल्प भी बनाया। संकल्प के साथ मनुष्य शरीर बदलता है। अंतिम समय जो संकल्प आता है, जिसका आएगा वही मिलेगा। इसके सैकड़ों उदाहरण हैं। पुरंजन पुरंजनी बना क्योंकि अपनी स्त्री की याद में मरा था।
जो लोग धन की चिंता में मरते हैं, वही प्रेत बन के, यक्ष बन करके धन के ऊपर छाए रहते हैं। जहां तुम्हारा मन जाएगा अंतिम समय में, भगवान ने कहा इस सृष्टि का अखंड नियम है आठ बटा छह, यम यम वापि स्मरण भावम त्यजत्यन्ते कलेवरम तम तमेवेत्य कौन्ते सदा तद्भाव भावितः। इतने बड़े महात्मा थे और उनके शिष्य ने किवाड़ बंद कर दिया, क्योंकि उन्होंने जो जीवन में भोग भोगे थे वो भोग की चर्चा याद आ रही थी और वही जर बक दे रहे थे, प्रलाप कर रहे थे। तो शिष्य ने सोचा कि हमारे गुरुदेव की इज्जत कम हो जाएगी, तो उसने किवाड़ नहीं खोला। जब तक उनका शरीर नहीं छूटा किवाड़ बंद रखा। तो जो मनुष्य याद उसी की करता है जो संस्कार सबसे ज्यादा पड़ता है। जय श्री राधे।